Hi everyone, this is Pawan Sharma. कैसे हैं आप? निफ्टी ने सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को एक रेंज बनाई थी, सेवेंथ को उसी को फॉलो किया, एट्थ को उसी को फॉलो किया और आज इलेवेंथ हो गया। आज भी उसी रेंज में निफ्टी ट्रेड कर रही है। कभी आगे आपको ऐसा लगे कि तीन चार दिन तक मेजर इंडेक्सेस, स्टॉक्स की बात नहीं करूंगा, स्टॉक्स अगर एक हफ्ते ज्यादा या दो हफ्ते ज्यादा अगर रेंज बाउंड रहे तो समझिएगा कुछ आने वाला है। लेकिन अगर इंडेक्स की बात करें, इंडेक्स अगर रेंज बाउंड हो जाता है दो चार दिन के लिए तो इसका मतलब यह है कि कोई इवेंट है जिसका मार्केट वेट कर रही है। तो अब हमारे लिए अपकमिंग इवेंट क्या हो गया है, ट्यूसडे को सीपीआई डेटा आएगा, सीपीआई डेटा, और वेडनेसडे को, ये यूएस की बात कर रहा हूं, वेडनेसडे को फेड रेट्स के आउटकम आएंगे। इन दोनों दिन का मार्केट अब आराम से वेट कर रहा है, क्योंकि सीपीआई डेटा से ये अनुमान लगाया जाएगा कि इन्फ्लेशन कंट्रोल हुआ है या नहीं हुआ है। अगर कंट्रोल हुआ है तो ये चांसेस ज़्यादा हैं that fade अपने रेट्स अब कम करना शुरू कर देगा और उसका इंपैक्ट आपको मार्केट में देखने को मिलेगा। तो आप भी क्या करेंगे, आप भी अब हो सकता है अगले दो दिन के लिए, because कल का डेटा भी हमारी मार्केट के क्लोज होने के बाद आएगा, तो आपको कल शायद कोई ज़्यादा मूवमेंट ना मिले, उसका आउटकम जो रहेगा वो हमारे पास में फिर वेनेसडे को देखने को मिलेगा। तो हो सकता है थोड़ा सा मार्केट आपको वेनेसडे को वॉलेटाइल मिले, तो बी प्रिपेयर्ड that कल भी मार्केट रेंज बाउंड रह सकती है। तो इस रेंज बाउंड मार्केट को हमें कैसे हैंडल करना है ये समझते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, तो अभी जाके यार सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं, जैसे हमारे वेबसाइट का लिंक voodoo trading dot in, हमारे कोर्सेज के लिंक हैं, वो डिस्काउंटेड कोर्स हैं, उसमें आपको डायरेक्टली लिंक भी मिल जाएगा। एंड अपार्ट फ्रॉम दैम आप हमारे ज्वाइन कर सकते हैं हमारे Telegram Channel के ऊपर, और उसके साथ साथ में आप डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं थ्रू the links. तो ये लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चलिए बात करते हैं कि हमारा जो ट्यूसडे का दिन कैसे रहेगा। जैसे मैंने कहा बी प्रिपेयर्ड that आप जो आ, कल का दिन भी रेंज बाउंड रह सकता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, फर्स्ट आवर में अगर मूवमेंट हो गई है, फर्स्ट आवर में अगर मेजर मूवमेंट हो गई है, आज की तरह नहीं, ये वाले मूवमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, एक क्लियर डायरेक्शनल मूवमेंट हो गई है तो तो हमें ट्रेंडिंग डे मिलेगा। लेकिन अगर पहले हाफ एन आवर में जैसे ये वाला कैंडल दिख रहा है, अगर इसी तरह से कोई कैंडल बना तो समझ जाएगा पूरा दिन रेंज बाउंड रहने वाला है और फिर आपके हाथ में कुछ नहीं लगेगा। आपको सिर्फ एक काम करना है, सेल ऑन राइज या बाय ऑन डिप, या फिर थोड़ा सा रेंज पकड़ेंगे। रेंज कितना है हमारे पास में, रेंज रहेगा हमारे पास ट्वेंटी जीरो फाइव जीरो का और नीचे की तरफ ट्वेंटी एट एटी का। तो आप क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी वन वन हंड्रेड और नीचे की तरफ ट्वेंटी एट हंड्रेड, इन दोनों का ये जो आपका कॉल हो गया, ये पुट हो गया, इन दोनों को सेल कर सकते हैं, बाय नहीं सेल कर सकते हैं। यही एक पॉसिबिलिटी बन रही है, because bye करेंगे तो दोनों तरफ से आपको थीटा डीके देखने को मिलेगा। उससे बचने के लिए बाय नहीं करें तो बढ़िया है, otherwise still I would be live जो मार्केट रहेगा उसमें आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा कोई ऐसी पॉसिबिलिटी रहेगी कि मार्केट में कॉल या पुट बाय करने का मौका लग रहा है तो डेफिनेटली हम करेंगे। उसके लिए आप जो है हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा।
इनफैक्ट अगर नहीं है, आप जैसे ऑफिस में है कुछ है, तो आप इन्हीं दोनों को सेल करके आराम से, ये थोड़ा सा बहुत क्लोज हो जाएगा, इसको 200 कर लीजिएगा, इन्हीं दोनों को सेल करके आप कल का दिन निकाल सकते हैं। और अगर फर्स्ट आवर में कोई मूवमेंट नहीं हुआ तो ये रहेगा, और फर्स्ट आवर में अगर कोई बड़ी मूवमेंट हो गया तो डेफिनेटली आपको फिर एक ट्रेंडिंग दे, ट्रेंडिंग होता है या तो फॉल करेगा राइज करेगा, वो दिन मिलेगा। और आप चाहते हैं कि इसको लेवल वाइज में समझाऊं तो लेवल वाइज कुछ ऐसे मिलेगा। देखिएगा आप क्या करेंगे, एक ये लाइन ड्रॉ कर देंगे और एक ये लाइन ड्रॉ कर देंगे ऊपर की तरफ। तो हमारे पास में क्या रहेगा, नीचे की तरफ रहेगा, दैट वुड बी ऊपर की तरफ रहेगा 2120। सो 2120 के ऊपर आपका कॉल बाय बनेगा। और अगर ये नीचे गिरता है तो I would say 2950 के नीचे जाने के बाद में आपका पुट बाय बनेगा, इन केस जब ट्रेंडिंग वाली बात आएगी ना, ट्रेंडिंग की। अदरवाइज तो मैंने आपको बता ही दिया 2200 और ट्वेंटी, सॉरी, 21200 और 2800, ये रहेगा आपका सेल के लिए। और कोई मूवमेंट आपकी लगती है कि हाँ आज मार्केट अच्छा सा मूव करेगा, तो इन दोनों लेवल्स को ये आपके कॉल बाय के लिए और ये आपके पुट बाय के लिए कल, और बीच में कोई ट्रेड मतलब इसको नो ट्रेडिंग जोन का नाम देके छोड़ दीजिएगा। तो ये रहेगा हमारा निफ्टी के लिए। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी ने उस रेंज को ब्रेक तो किया बट सस्टेन नहीं कर पाया। कोई भी मूवमेंट हुआ, कोई भी ब्रेकआउट हुआ, उसको सस्टेन करना बहुत जरूरी है। आज के मैसेज याद है, निफ्टी ने कंफर्मेशन दे दिया है, कंफर्मेशन नहीं दिया है, निफ्टी ने इंडिकेट कर दिया है कि सेल बनेगा लेकिन कंफर्मेशन नहीं आया है। तो ये जो वर्ड्स होते हैं ना, ये बताते हैं कि यहां पर इसने ब्रेकआउट कर दिया है लेकिन अभी कॉल बाय का कंफर्मेशन नहीं आया है। इसी तरह से कल भी हमारा यही रहेगा। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे नीचे का लेवल है उसको आप पहले मार्क कर लीजिएगा। इस तरह के जो जोन्स बनते हैं उनको मार्क कर लीजिएगा, उन जोन से आपको फायदा मिलेगा। ये आपका जोन बन रहा है लगभग टू फिफ्टी का, तो 46, 47, 47, 250, ऊपर की तरफ 47, that would be 400, ठीक है। ये दो लेवल निकल के आ रहे हैं। तो ये लेवल बैंक निफ्टी अगर ब्रेक करता है तो यहां पर आपका बनेगा पुट बाय, और ये लेवल अगर ब्रेक करता है तो यहां पर बनेगा आपका कॉल बाय। यहां पर मैं कल आपको कोई भी ऐसा स्ट्रेटजी नहीं दूंगा जिसमें आपका रेंज बाउंड में नुकसान हो, क्योंकि वो, मैंने कहा ना आपसे कि सीपीआई डेटा की वजह से हो सकता है कल का दिन भी हमारा रेंज बाउंड रहे। तो ट्रेंडिंग मार्केट में आप इन्हीं दोनों को ट्रेड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको थोड़ा बहुत अगर ऐसा लग रहा है कि यार मैं आ, सेल करके काम चला सकता हूं, तो 47,600 और 46,800, ये दो लेवल को आपको सेल करके आप अपना जो, जो भी थीटा डीके होगा उसको कंज्यूम कर सकते हैं। अवॉइड करेंगे सही रहेगा, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा रहता है सेल करने में, हर कोई अफोर्ड नहीं करता टू टेक दैट रिस्क. तो आप बायर हैं तो स्टिक रहिएगा इस लेवल के ऊपर। ये रहेगा हमारा बैंक निफ्टी के लिए। बात करते हैं फाइनेंशियल निफ्टी के बारे में। देखिए मैं जो भी इंडेक्स की बात कर रहा हूं, इन अगर आपको फर्स्ट 15-20 मिनट में इस टाइप का कैंडल मिले, इसको कहते हैं इनडिसिसिव। इनडिसिसिव अगर इस टाइप का कुछ कैंडल मिले तो समझ जाइएगा मार्केट कहीं नहीं जाने वाला।
इस टाइप का मिलेगा तो समझ जाइएगा कि मार्केट राइज करेगा, something like that that market fall करेगा। तो पहले 15-20 मिनट तो कोई ट्रेड लेना नहीं है, उसके बाद में on the basis of that candle हम डिसाइड करेंगे। तो इसमें देखेंगे, देखिए पूरा दिन हमारे पास क्या रहा, हमारे पास कोई खास मूवमेंट नहीं मिली है। इसको अगर आप चेक करेंगे तो ये रहेगा आपका ऊपर के लिए और ये बहुत क्लोज रहेगा आपका नीचे के लिए, ठीक है। तो ये आपका रहेगा twenty one two fifty and that is twenty one one eighty. ये आपका कॉल बाय बनेगा और ये आपका पुट बाय बनेगा इन लेवल के नीचे। निफ्टी के अंदर आपका स्टॉप लॉस बनेगा स्पॉट प्राइस के अलावा 40, स्पॉट प्राइस के अकॉर्डिंगली 40। बैंक निफ्टी में आपका बनेगा 80, फाइनेंशियल निफ्टी में आपका बनेगा 40 प्लस माइनस, मतलब जो भी आप बाय सेल करेंगे उसके अकॉर्डिंगली आपके स्टॉप लॉस बनेंगे और ये लेवल रहेंगे हमारे फाइनेंशियल निफ्टी के। रिकैप में अगर आप देखेंगे तो ये एक ब्रेकआउट आया, उसके बाद में अगर उन्हीं लेवल के आसपास आपको एंट्री मिल जाती है तो ये आपकी एंट्री बनेगी बहुत शानदार, उसके बाद अच्छी मूवमेंट। तो यहाँ से भी देखेंगे तो लगभग आपके पास में एक परसेंट के ज्यादा मूव मिला है चंबल फर्टिलाइजर के अंदर। उसके बाद हमारे पास में था next would be Glenmark. Glenmark का ये लेवल याद है कि ग्लेनमार्क में ये लेवल ब्रेक होगा तो काफी मूवमेंट आएगी और 800 के ऊपर आपको बाय करेंगे तो काफी अच्छी रहेगा। तो यहाँ से आपको देखिए 800 से लेकर 830 तक का राइज आपको देखने को मिला, लगभग आपका if in case if you look at here somewhere close to 4% का आपको यहाँ पे राइज मिला और वो भी बहुत जल्दी विदाउट एनी फियर, एक बार भी नीचे नहीं आया स्टॉप लॉस हिट करने के लिए। तो यहाँ भी अच्छा मूवमेंट मिला। चोला फाइनेंस में कोई खास मूवमेंट नहीं मिली, ऑलमोस्ट रेंज बाउंड ही रहा। तो यहाँ से एक बार ब्रेकआउट हुआ तो ये आपका पॉइंट बनता है। देखिए जब भी सपोर्ट लेता है उस लेवल पे तो यहाँ से लेके यहाँ तक और ये आपका वापस से स्टॉप लॉस बन गया। तो I would say no, no cost में निकल गई होगी या फिर आपका मामूली सा प्रॉफिट, मामूली सा लॉस रहा होगा uh, चोला फाइनेंस के अंदर। केनरा बैंक में देखिएगा यहाँ से एक ब्रेकआउट लिया, अच्छे सपोर्ट लिया और ये जो बढ़िया मूवमेंट मिली यहाँ से एंड जूम, तो ये 441 से लेकर 450, ये हमने कल भी डिसाइड किया था कि 450 के लिए टारगेट करेगा। इसके बाद में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिलेगा, तो यहाँ भी अच्छा परफॉर्म किया केनरा बैंक के अंदर। कल के लिए स्टॉक्स हमने पिक किए हैं। पहला रहेगा हमारे पास एसबीआई। एसबीआई में देखिए पहले तो कैंडल पे ध्यान दीजिएगा, इस टाइप की कैंडल को कहा जाता है शूटिंग स्टार, तो इसलिए बियरिश है। आपने केनरा बैंक में देखा वहां भी थोड़ा सा हमें प्रॉफिट बुकिंग लगेगा और आपने देखा बैंक निफ्टी के अंदर भी थोड़ा सा वो राइज करके सस्टेन नहीं कर पाया। तो यहां पर आप क्या करेंगे, इसको ऐसे कर लेंगे, सिंपल सिंपल, और ये रहेगा आपका दैट्स इट. तो ये नीचे की तरफ ब्रेक करता है जो रहेगा आपका 612 के आसपास, 610 तक। तो 612 से 610 के बीच में मतलब उसको ब्रेक कर दे तो आपके लिए पुट बाय बनेगा। ऊपर की तरफ भागता है तो मैं कहूंगा 616 के ऊपर आपका वापस से एक बाय बनेगा। तो 616 एंड 610 से लेकर 612 के बीच में आपका रेंज बनेगा, ऊपर की तरफ बाय, नीचे की तरफ बनेगा सेल इन एसबीआई। अगला ट्रेड हमारे पास रहेगा दैट वुड बी सिप्ला। आपको याद है सिप्ला, कुछ ट्रेड्स में हम क्या करते हैं, हम एक चैनल बनाते हैं जहां पर स्टॉक राइज करता है, फिर एक बार काइंड ऑफ फ्लैग पैटर्न बनाता है। तो ये इन्वर्टेड फ्लैग है, गिरा, गिरने के बाद में उसने उसको इन्वर्टेड फ्लैग बनाया देखिए, और उसके बाद में सस्टेन करने की कोशिश किया बट फेल हो गया। तो हमारे पास ये लेवल निकल के आएगा जहां पर सेलिंग बनेगा। उसको हम कैसे कैप्चर करेंगे, देखिए ये हमने यहाँ पे इसको मार्क कर दिया है। तो ये निकल के आ रहा है 1196 के आसपास। तो आप क्या कर सकते हैं 1195 से लेके 1192 ये लेवल रहेगा आपका 95 से लेके 1192, जिसके नीचे जाने के बाद में आपका इंट्राडे सेल बनेगा। ऊपर भागता है वापस तो याद रखिएगा 1200 से लेके 1205 ये लेवल रहेगा। आज की क्लोजिंग देख लेता हूँ एक बार मैं कहां पर आ रहा है, तो क्लोजिंग रहेगा हमारा 1202 है। तो इस लेवल के आसपास सिक्स कर लीजिएगा इसको। इस लेवल को आ, नीचे से वापस ब्रेक करता है तो ये एक बाउंस बैक को भी ऑरिजिनेट कर सकता है, बिकॉज यहां पर देखिएगा वॉल्यूम काफी बड़ी है लेकिन सपोर्ट है, सपोर्ट से स्टॉक कई बार बाउंस कर जाता है, इसलिए मैंने इसको पिक किया। तो ये लेवल आपका रहेगा सेल के लिए और ये लेवल निकल के आएगा बाई के लिए सिप्ला के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करें अगले स्टॉक की, वो है हमारे पास LIC housing finance. वापस से देखिएगा a kind of bearish pattern, support पे टच किया है, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पर चेक करेंगे तो ये कुछ आपको ऐसा नजर आएगा। यहां पर देखेंगे तो आप इसको ऐसे कीजिएगा, ये बन जाएगा आपका लेवल। तो नीचे की तरफ तो आपको दिख ही गया है 525, तो 525 अगर ब्रेक करता है LIC housing finance तो यहां पर बनेगा आपका सेल, और ये ऊपर की तरफ भागता है तो I would say 530 से लेके 31 का मुझे लेवल लग रहा है। ये अगर ब्रेक करके इसको होल्ड कर लेता है, देखिए इसको कहते हैं होल्ड करना, और अगर भागेगा तो यहाँ पे चलो ठीक है आ, कम मूवमेंट मिली एक दो परसेंट के आसपास, लेकिन एक्चुअल में यही होल्ड करना होता है कि ब्रेक करके होल्ड करे, तो ये आपके लिए फिर बाय इनिशिएट करेगा। और इसी तरह से अगर वो नीचे की तरफ जाए और होल्ड कर ले उसको, तो वहां पर आपका सेल बनेगा LIC housing finance के अंदर। उसके बाद मेरे पास अगला स्टॉक है वो रहेगा बलरामपुर चीनी। आ, कल एक न्यूज़ हमने पब्लिश किया था कि गवर्नमेंट ने कहा कि इथेनॉल के लिए अभी गन्ने का यूज़ ना करें, मेजर प्रोडक्शन शुगर के ऊपर रखिएगा। इलेक्शन आ रहे हैं तो ऑफकोर्स शुगर की डिमांड बढ़ रही है, तो इथेनॉल को सेकंड रखा गया। लेकिन कल गवर्नमेंट जो शुगर कंपनीज हैं उनसे मिल रही है, तो एक नया जो भी उनका डिसीजन रहेगा वो आएगा, तो मार्केट में थोड़ा सा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलेगी। इसलिए देखेंगे इतना फॉल करने के बाद में आज बलरामपुर चीनी ने इतनी छोटी सी रेंज में अपने आप को रोक के रखा हुआ है। बस आपको करना क्या है, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पर इस रेंज बनानी है, इसके ऊपर भागता है या इसके नीचे आता है तो ये आपका बाई में कन्वर्ट हो जाएगा, ये आपका सेल लेवल में कन्वर्ट हो जाएगा बलरामपुर चीनी के अंदर। तो गाइस ये रहेगी हमारी एनालिसिस फॉर टुमारो। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, सपोर्ट कर सकते हैं आप हमें ऐसा करके, और बेल आइकन प्रेस करके, और जो भी आपको लगे कमेंट करके मुझे बताइएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care, have nice day, bye bye.